हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों ने कटहल तो बहुत बार खाया होगा, पर एक बार इस रेसिपी को ट्राई करना, वरना आप इतनी अच्छी रेसिपी को मिस कर देंगे। देखिए, देखकर आपके मुंह में पानी तो आ ही गया होगा। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। हमने आधा किलो के करीब कटहल लिया है, उसके लिए लगभग तीन से चार पुथरी प्याज, ये लगभग 200 ग्राम प्याज लेंगे। प्याज की पतली स्लाइस करके उसमें नमक डालकर हाथों से अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। जब तक कि नमक पूरे प्याज में मिक्स ना हो जाए तब तक इसको मिक्स करना है। अब हम प्याज को एक बोल में ट्रांसफ़र करेंगे। अब हम इसमें कुछ ड्राई इंग्रेडिएंट मिक्स करेंगे, जिसके लिए सबसे पहले आधी चम्मच हल्दी, दो चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधी चम्मच तीखी लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच कसूरी मेथी, डेढ़ चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आठ से दस कलियां लहसुन की, थोड़ा सा हरा धनिया, दो हरी मिर्च स्प्लिट करके डालेंगे। आधी चम्मच काला नमक डालकर हाथों से अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। जब तक सारे मसाले अच्छी तरीके से प्याज में मिक्स ना हो जाएं तब तक। अब हम इसमें कटहल ऐड करेंगे। कटहल के पीस इसी तरीके से काटें ताकि वो हमारी हांडी में अच्छी तरीके से कुक हो जाए। अब अपने हाथों की मदद से कटहल को प्याज वाले मिक्सचर में अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे जब तक कि सारे मसाले कटहल में अच्छी तरीके से कोट ना हो जाएं। अब इसमें हम थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। तेल को मैंने पहले ही गरम कर लिया था, अब थोड़ा ठंडा हो गया है। अब एक बड़ा चम्मच हम इसको ऐड करेंगे। अब हम एक हांडी में पहले से ही गरम किया हुआ एक बड़ा चम्मच तेल लेंगे। उसमें एक तेज पत्ता, एक सूखी लाल मिर्च और थोड़े से गरम मसाले जैसे लौंग, इलायची, दालचीनी, काली मिर्च, इनको ऐड कर देंगे। इसके बाद जो मैंने मसालों से मिक्सचर बनाया था कटहल का, वो मिक्सचर हम इसमें ट्रांसफ़र करेंगे। फिर इसके बाद जो हमारा बोल में जो मसाला रह गया है इसको एक गिलास पानी से धो करके इसमें डाल देंगे। कटहल को एक्चुअली में हम लोगों को दम पे पकाना है तो उसके लिए हमें आटे का यूज़ करना होगा। तो हम हांडी में ढक्कन लगा करके फिर आटे से उसको अच्छी तरीके से सील करेंगे। उसको इतनी अच्छी तरीके से सील करना है कि कहीं से भी जरा सी भी स्टीम बाहर ना निकले। आप इसको चेक कर लीजिएगा, अगर कहीं से स्टीम निकल रही है तो उसमें और आटा लगा दीजिएगा। इसके बाद इसको हम बर्नर पे रखें। अब हम हमारे हांडी कटहल को लो फ्लेम पर 35 से 40 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे।
बीच बीच में हमें अपनी हांडी को चेक करते रहना है कि कहीं से कोई भी स्टीम ना निकल रही हो। अगर स्टीम निकलेगी तो फिर हमारी सब्ज़ी सही से नहीं पकेगी। अब हमारी मसालेदार टेस्टी हांडी मसाला कटहल पककर तैयार है। अगर आप लोगों को हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो do like, share and subscribe my channel spice and chutney. Thank you for watching.